शराब चीज ही ऐसी है ना छोड़ी जाए नशा शराब में होता तो नाचती बोदल आँखों से पी या मैं खाने से पी और शराब की लट आपने शराब के या नसीले पधारतों के दुनिया में बड़े-बड़े कादना में बड़े-बड़े कभिता, बड़े-बड़े मुशायरे, बड़े-बड़े शायर, बड़े-बड़े अशार, बड़े-बड़े शेर, बड़े-बड़े लोगतियां, कहानियां और बहुत सारे नाटक, मंच आपने देखे होंगे कभी आपने अगर ध्यान दिया हो तो शराप को बहुत ज़्यादा महीमा मंदित करकर पूरी दुनिया में दिखाया जाता है जो भगवान बुद्ध ने पांच सील दिये पांचों सील जरूरी होते हैं उनमें से कोई भी सील छोड़ा नहीं जा सकता चार सील पहले बताए जा चुके हैं ये पांच मासील है सुरा मेरे मज़ पमादिटाना वेरमणी सिखा पदंग समाद्यावी इसमें सुरा का जो मतलब है सुरा है वो आसब जो नसिले पधार्त जिससे आते हैं या जो बुराईया आती है मेरे जो है मेरे एक ठोस तरह के पधार्त को बोलते हैं जो नसिले पधार्त होते हैं उनको मेरे बोलते हैं मज़ का मतलब होता है जो आपने देखा होगा मद निशेद संस्काइद भासा में मज़ को मद बोलते हैं यानि कि जो मद में आपको ले आए, मद मस्त कर दे, ऐसी चीज़ें, ऐसे पधार, ऐसी बात हैं. मगर इसमें जो इससे भी ज़्यादा इंपोर्टेंट है, वो है पमादित ठाना. पमादित ठाना जो शब्द है, इसका मतलब है जो पमाद के स्थान है. यानि जहां आप पमाद में पढ़ जाते हैं, जहां पमाद आपको ले के जाता है, जहां आप पिरमाद में पढ़ जाते हैं, जहां आप का मन राग और बेस में पढ़ जाता है, ऐसे इस्थान. वेर्मणी का मतलब है विरत रहना है सिख्था पदं का मतलब है सिख्षा के पद यानि एजूकेशन के जो स्टैप्स हैं और समादियामी का मतलब है सम माने बरावाद पूरी तरह से आदियामी का मतलब है लेता हूं गर्ण करता हूं यानि कि जो नसीली दर्व्य पदार्थ हैं जिसको सुरा बोलते हैं या ठोस पदार्थ हैं जिसे मेरिय बोलते हैं या मद्ध जो चीज़ है जो मस्त कर देती है ऐसे पदार्थ हैं ये है सुरा मेरे मजजे पमादि ठाना वीरमनी सिखा पतं समाध्यामी ऐसा नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति अगर बुद्ध के सीलों का पलंग करे और वो यह कहे कि मैं चार सील का पलंग करता हूं पांच में का नहीं करता और नशीले पधात नहीं करने पांचों मंने शब्ध आता है इसको व वारित बोलते हैं इसी को वरती रहना बोलते हैं 24 गंटे 300 पैस्र दिन आपको इन से वरत रहना है वरती रहना इसमिआ वारित बोला जाता है यह सील क्यों पड़ा और क्यों इसकी जरूरत पड़ी भगवान बुद्ध ने जो यह सील बताए है सील का मतलब है कि जो आपके वचन को जो आप बोलते हैं और आपके जो काम है उसको मन से सैयत कर दे वो बात है जो मन से बलकूर ठीक कर दे, शान्त कर दे और आपको लाब कारी हो, वो सारी बातें उनको सील कहा गया है भगवान बुद्ध के समय से पहले बहुत प्राचीन काल में भारत में कोई इस तरह की वेफचार या चोरी या नशा या पता नहीं होते थे बहुत सारे लोगों ने जो गुस्पैट की भारत के अंदर वो अपने साथ बुराईयां लेके आए और उन्होंने बुराईयों का वेपार किया जो और जिगे जहां से वाए वहाँ चलती थी तो भारत के लोगों को भी उन्हें इन बुराईयों में डालना सुरू किया क्योंकि किसी को अगर तलवार से या किसी को बंदुक से या किसी को अगर जबर जस्ती आप अपना गुलाम या अपना सले बनाना चाहेंगे या उसे कमजोर करना चाहेंगे तो फिर उठ खड़ा होगा मगर अगर उसके परिवार में उसके पुत्र पुत्री में उसके ठांदान में या उसके अंदर अगर कोई बुराई डाल देते हैं कोई वैसन डाल देते हैं तो या कोई आसन डाल देते हैं तो फिर वो आपका पर्मानेंट गुलाम हो जाता है और वो इतना गुलाम हो जाता है कि उस गुलामी के चकर में वो अपने बीबी बच्चों को भी आपको दे जाएगा अपना पैसा, अपना रुपी, अपना खेट, अपना जमीन जायाद यहां तक कि वो आपकी बेगार भी करेगा अगर वो इन व्यसनों में पढ़ जाता है इसलिए उन दिनों सराप का चलन, सुरा का चलन या मेरिय का चलन या मज्य का चलन, या ऐसी प्रमाद की चीज़ें प्रमाद में बहुत सारी चीज़ें आती है जैसे प्रमादी का जो मतलब होता है कि जिस चीज़ का आपको लत या राग लग जाए ऐसी चीज, बहुत सारी चीज़ें उसमें उस समय आती है तो उस सारी चीज़ें की आदत भारत के लोगों को डाली गई और भारत के लोगों को फिर जंजीरों में बांदने की जोट नहीं पड़ी वो सारे के सारे पर्मानेंट गुलाम होगे उन लोगों के जो लोग बहार से गुस्पैट करके आए और इन बुरी आदतों को लेके आए इसलिए ये बुरी आदते हैं भगवान बुद्ध के समय में लगबग सारी छोड़ी जो ये कहते हैं क्योंकि बार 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 मन में डाला जाता है कि शराब चीज ही ऐसी है कि ना छोड़ी जाए ये बार बार मन में इसनी डाला जाता है कि आपको लगे कि शराब बहुत बड़ी चीज है या बहुत बड़ी इसकी आदत है जो छूट नहीं सकती जैसा कि कॉरोणा के समय में आप देख रहे हैं कि जितने भी लोग थे शराब पीने वाले या सिविट पीने वाले या नशा पता करने वाले जिनको मिली उन्होंने अपनी जरुद पूरी करने के लिए इस आदत को पूरी करने के लिए इस्तमाल किया या जिनोंने बहुत उंचे दामों पर चोरी छुपे लिया उन्होंने किया और जिनको नहीं मिली उन्हें कोई आदत भी नहीं पड़ी यानि कि उनकी छूट गई आदत बहुत लोगों की आदत छूट गई और जब available होगी तो फिर वो उसकी तरफ मन करेगा और हो जाएगा ये basically काम कैसे करती है अगर ये समझ लें कि ये आदत काम कैसे करती है तो इसे छोड़ना आसान होगा क्योंकि शराव ऐसी चीज है जो छोड़ी जा सकती है क्योंकि जो आदत पड़ती है वो छोड़ी जा सकती है भगवान बुद्ध के समय में और असोक के समय तक असोक के पोत्र के समय तक और बहुत बात तक भी लोगों ने ये सारी चीज़ें छोड़ दी क्योंकि पंचील का पालन पूरे देश में होता था और सारी बुराईया लगबग लोगों ने छोड़ दी थी तब ही भारत बहुत ज़्यादा शक्ती साली हुआ और सबसे ज़्यादा अखंड भारत और ब्रत भारत उसी समय रहा तो काम कैसे करती है जब पहली बार आपके सामने कोई शराब लेके आता है कोई नशिला पदात लेके आता है या कोई मज लेके आता है या कोई प्रमत्त का सामा लेके आता है तो आप ध्यान देंगे कि आपको आदत नहीं है यानि पहले से कोई आदत आपको पड़ी हुई इसलिए ये कहना कि इसकी शराव के हमें आदत लग गई, आदत लगी नहीं है, क्योंकि शराव आपके पास जब पहली बार आई है, या नशिला पधार पहली बार आया है, तो आपने उसका सेवन किया है, पहली बार सेवन करने वाले जितने भी व्यक्ति हैं, उनका जो एक्स इसी को आदत भी नहीं पड़ती, मगर जब वो उसको घ्रन करता है, तो ये पधार्थ कैसे काम करते हैं, इन पधार्थ को लेने के बाद में, आपका जो सेंस का सिस्टम है, यानि कि जो आपका इद्दी का तंत्र है, इद्दी का तंत्र उसको बोलते हैं, जो आपको रहा हूं, मगर अगर मैं कोई नसीला पधार्थ ले लेता हूं, तो फिर मेरा जो सेंस है, वो 100% काम नहीं करेगा, उसकी जो एफिसेंसी है, काम करने की छंता है, वो कमजोर हो जाएगी, ये जो पधार्थ हैं, ये मेरे काम करने की छंता को कम कर देंगे, और मेरे ब्लेट पैसर को भी कम कर देंगे, तो मुझे ऐसा लगेगा, कि जैसे सब कुछ आराम में है, क्योंकि नीद की जो मुद्रा होती है, जिस समय नीद आती है, उस समय भी हमारी बोडी काम करना करती जाती है, और बंद कर देती है, सेंसे सारे बंद हो जाते हैं, जो तंत्र हैं, जो इ वाले मोड में आ गए हैं तो लगता है कि बड़ा अच्छा है क्योंकि अब सरीर पर जो नहीं पड़ रहा अब ब्रेन पर जो नहीं पड़ रहा अब मन और मस्तिक्स बिल्कुल आराम में आ गए है ब्लेट पैसर कम है तो अचनक high speed से चलती हुई कार जो 150A जा रही है अगर अचनक वो 20-30A speed से आ जाजा है तो अश kart में आ गए है तो ये बड़ा मन को तोड़ा सा अच्छा लगता है कि सरीर कभी नहीं चाहता कि वो काम करे क्योंकि इसके अंदर जो मार होती है वो हम ऐसा कहती है कि क्यों मेनद कर रहे हो, क्यों एक्साइज कर रहे हो, क्यों काम कर रहे हो, छोड़ो, क्योंकि सरीर को मार खतम करती है, मार चाहती है कि सरीर को जल्दी से जल्दी खतम करगे, अपना काम खतम करे, सरीर के अंदर जो मार की और डैथ की फाइल होती है, वो 24 गंटे एक्टिवेट रहती है, वो 24 गंटे कहती है कि आप कोई ऐसा काम ना करें जिससे सरीर जादा दिन तक चले, तो वो हमेसा ऐसे कामों के लिए आपको प्रेट करती है जो मार है या निगेटिव हो जा है जो आपके सरीर के अंदर ही होती है जिससे आप अपने सरीर की जादा देर चलने वाले या स्वस्थ होने वाले काम को छोड़ दें तो शराव या नसीले पदात उसी में आते हैं जैसे वो पहुंसते हैं तो मार का मन पसंद वो बोजन है यानि कि मार उसको बड़ा पसंद करती है कि ये बहुत अच्छा भूजनाया है जिससे कि मेरा काम आसान हो गया अब इसका सरीर डाउन होने लगा है अगर आपको नसीला पदात बहुत ज़्यादा सेवन कर लेंगे तो मर भी जाएंगे यानि मार का काम जल्दी खतम हो जाएगा तो मार बार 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 कैसे उसको याद कराती है कि आपको दुबारा से शराब लेनी है या नसीला पदात लेना है इसका एक पहली बाद जब कुछ सेवन करता है तो इसका एक फोल्टर बनता है इसकी एक जानकारी का खाता खुलता है खाता खुलता है सरीर के अंदर कि ये वाला पधात लेने से मेरे सरीर में बड़ा relaxation आया अगर ऐसा जोड़ा गया है तो और जो लोग ये सोचते हैं और ये समझते हैं और ये जानते हैं कि ये पधात लेने के बाद मेरा सरीर डाउन हो गया और मेरे सरीर में ये कमी आ गई, मेरे सरीर में दर्द हुआ, मेरे पेट में दर्द हुआ, मेरा ब्रेन काम करना कम किया, मेरा जो खून का दोरा है, जो ब्लड का पैसर है वो बड़ा कम हो गया, मेरी उर्जा कम हो गई, मैं काम नहीं कर पाया, मैं पड़ नहीं पाया, मैं नहीं लगती हर एक आदमी इसकी ले में नहीं आता हर एक आदमी इसकी पकड़ में नहीं आता वो लोग पकड़ में आते हैं जो मन से बहुत कमजोर होते हैं जो अज्यान होते हैं जो जानकारी जिनको नहीं होती है जिनका वियाना बहुत कमजोर होता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप मन से कमजोर हैं और आपका वियाना आपका अंदर से जो शक्ती है मार है वो बहुत ज़दा प्रिवल है जो आपको मानना चाहती है तो आप जल्दी पकड़े जाएंगे तो शराब जैसे जाती है तो उसकी जानकारी कोड पूरा बनता है कि इसने ये काम किया इसने ब्लट पैसर कम किया इसने बॉड़ी को शितल किया शांत किया इसने रिलक्सेशन की फिलिंग दी या इसने सरीर को खराब हुई या चक्कर आए या पेट में दर्ध हुआ या में अधन हुई या ब्लड पैसर उपर हुआ या नी नीचे हुआ या सरीर में घवराट हुई या तवित खराब हुई ये सारी चीज़ें सरीर record करता है और record करने के बाद उस folder में डाल देता है अब आपको जब भी दोबारा शराब या नशिला पधात या cigarette या तंबाकू या अफीम चरस गांजा दिखाई देगा तो आपका वो folder एक्टिवेट होगा वो खुलेगा खुलने के बाद में अगर आपने उसमें ये जोड़ा है कि ये मुझे अच्छा लगा तो आपको दुबारा चाहिए और अगर आपको नहीं ये जोड़ा है कि ये म उनका conscious mind ये बताता है कि शराब पीना ठीक नहीं है दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा आपको नहीं मिलेगा जो चाहे बेशक शराब नचले पदात लेता हो या ना लेता हो जो ये कह दे कि ये पदात मैं ले रहा हूं और ये अच्छा है अगर अच्छा पदात होगा तो अपने पुत्र को और पुत्री को जरूर पलाएगा और अपने बच्चे को जैसे ही पैदा होगा वैसे जरूर देगा मर कोई दुनिया में किसी को शराब ना देता है ना पलाता है ये इसकी खास बात है इसका मतलब ये बुरी चीज़ है और बुराई की सामान है तो जब म बार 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 इसको मामता है तो उसको राग बोलते हैं ये राग आपके सरीर में आ जाता है इस राग की वैसे आपको सराव अच्छी लगती है बाकी सराब की इतनी ज़्यादा महिमा मंड़ित की जाती है नशे के परियात की ज़्यादा महिमा मंड़ित की जाती है कि ज सिर्फ एक राग है जो आपके अंदर फाइलर फॉल्डर बना हुआ है अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे क्योंकि शरीर को शराब की आवसकता शरीर को नशे की पदार्त की आवसकता नहीं होती है जो नशे की पदार्त की आवसकता होती है वो पहले मन मांगता है यानि मन में आता है कि ये सेवन करना है या नहीं ये पीना है या नहीं ये खाना है या नहीं अगर मन से आपने उसको मने कर दिया रिजेक्ट कर दिया तो फिर शरीर को आपशकता नहीं है मगर अगर आपने मन में इसको बार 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 रिपीट किया कि मुझे तो बड़ा अच्छा लगा, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मुझे तो चाहिए, चाहिए, चाहिए तो इसको लत बोलते हैं, इसको राग बोलते हैं ये बड़ा होता जाता है, ये एक बीमारी बन जाता है, उसके बाद फिर आप अपने बच्चों को बेचेंगे, अपने घर के सामान बेचेंगे, अपनी जोयली बेचेंगे, अपनी बची हुई सारी चीज़ें उनको बेचेंगे, और इसमें बड़े बड़े अच्छे अच् मिलती है क्योंकि एलकोल तूटके गलुकोज में बदलता है गरम पानी पीलेंगे तो उससे भी आपको एनरजी तुरंत मिल जाएगी तुरंत शरीर आपका गरम हो जाएगा शराब से भी जाता आप इसका एक्सपेरिमेंट करके देख सकते है मगर मन अगर आपका बारवार बारवार ऐसा कहता है क्योंकि लोगों को ये पता नहीं है कि शराब काम कैसे करती है लोगों को इतना ज़्यादा इसको महिमा मंडित किया जाता है खास तोर से पुरुसों के अंदर यानि मेल के अंदर कि उनको लगता है कि सराब बहुत बड़ी आचीज है जो सराब पीता है उसकी बड़ी आलिशान बात होती है जादा पिएगा तो जादा बात होगी महंगी पिएगा तो बड़ा रॉयल हो जाएगा और सराब बेशने वाली जो कंपनी हैं उनके मुनाफे सैक्ड़ गुना होते है एक एल्गो हल एक लीटर की जो पैदाईश है वो 10-12 रुपे में हो जाती है मगर उसे एक चमकदार बोतल में अप्टाइजमिन के साथ में वो 2,000, 5,000, 3,000, 2,000, 80,000, 20,000, 30,000 जो कीमत चाहें उसकी ले सकते हैं जितना उसको महिमा मंडित कर दें उतना ही जादा यही ठीक तंबाकों का और नशिले पदार्तों का बागी का है इस पूरे धंदे में इतना जादा पैसा है इतना जादा पैसा है कि लोगों को जबर जस्ती जबर जस्ती प्लेस किया जाता है पताया जाता है कि इसका सीवन करो इसको बहुत ग्लेमराइज करके दिखाया जाता है पिच्चरों में, नाटकों में, पोस्टों में, एफटाइजमेंट में ताकि आदमी को इसकी जिक्यासा लगे उसके सामने बार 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 पोस्ट राए उसको लगे कि इसे पीना बड़े शाम की बात है, बड़ी इज़त की बात है, बहुत बड़ा शेटस हो जाएगा, बहुत बड़ी मानत हो जाएगी और कईवार बच्चों के मन में आता है कि ये बड़ो का काम है, अगर इसे हम पीएंगे तो हम खुद बड़े हो जाएंगे इस तरह से ये पूरी दुनिया को ये जवज़स्ती कुछ लोग जो इसका मुनाफ़ा कमाते हैं, इसका पैसा कमाते हैं, वो इसके धंदे के लिए पूरी दुनिया को ये जहर बाटते हैं मगर ये किसी को नहीं छोड़ता क्योंकि ये समानता प्यादारित हैं, उनके खुद के बच्चे भी जो शराप बिशते हैं, क्योंकि भगवान बुद्ध ने जो अपना आठंगों का मार गया, उसमे का है सम्यक आजिवी का, यानि कि अगर आप अपने कमाने को धंदे को सह नहीं रखेंगे और किसी को पाप कर्में डाल के पैसा कमाएंगे, तो आपके बच्चे जीवन भर इसका दुख पाएंगे, आपकी पीडियों की पीडियों उसका दुख पाएंगे, इसके सराप बेच के, या सराप की परमिशन दे के, या सराप को अलाव करके, जो लोग बरबाद होता है गरती बरबाद होता है परिवार बरबाद होता है समाज बरबाद होता है और जो पैसा अगर कोई कमाता है तो भी बरबाद होता है क्योंकि इतने ज़्यादा लोग इससे बीमार रहते हैं इतनी ज़्यादा तोड़फुल होती है इतनी ज़्यादा क्राइम ह इसको आपको पियुक्त है है, इसको बियुक्त है, रहने को बहुतए हैे, यह मने के बाद भी भी था मर गया, यानि साला सरावी फिरी में गाली दे के उसको नवाजा जाता है और कोई उसकी मरने के बाद भी इचत नहीं करता, तो इससे कोई फाइदा नहीं है ना सामाजिक है, ना आर्थिक है, ना राजनितिक है, ना धार्मिक है, ना ही किसी देश को है हाँ आगर किसी देश की परजा को गुलाम मनाना हो किसी देश को बरवाद करना हो किसी देश को खतम करना हो और किसी देश को आगे ना बढ़ना हो तो सराव को जरूर बेचना चाहिए और खुब बड़ा चला के बेचना चाहिए क्योंकि सराव बेचने से कुछ पैसा देश को लगता है कि आ जाएगा मगर उससे ज़्यादा उसका पैसा हॉस्पिटल में उससे ज़्यादा पैसा उसका पुलिस की कारवाई में उससे ज़्यादा पैसा उसका अधालतों की कारवाई में उससे ज़्यादा पैसा उसके जो बच्चे बिगरते हैं उनको ठीक करने में उससे ज़्यादा पैसा जो पूरे मोहले मसांती होती है उसको ठीक करने में चला जाता है इसलिए वो पैसा भी काम्याब नहीं होता बलकर और पैसा खर्च हो जाता है यह बुराई है बुराई जहां भी जाएगी बुरा काम ही करेगी अच्छा काम नहीं कर सकती शराब के बारे में आप किसी भी व्यक्ति से यह नहीं कह सकते कि यह बहुत अच्छी चीज है अगर यह बहुत अच्छी चीज होती तो बच्चे को पैदा होते ही शेहद नहीं खि और सरावी खांदान में शरावी भी अपने बच्चों की शादी करना पसंद नहीं करता यानि कि दो सरावी आपस में रिस्दार बनने को तयार नहीं है क्योंकि सरावियों में शादी कौन करेगा इसलिए सराव एक ऐसी बुराई है जो हमेंसा चंद लोगों को फायदा देती है पैसे का सामाजिक फायदा उनको भी नहीं है क्योंकि सराव बेशने वाले को भी इजद की निगासे नहीं देखा जाता जो दुकान पर सराव बेशते हैं उनको भी अच्छी निगासे नहीं देखा जाता बुराई तो बुराई है जहां टच करेगी जिसके पास भी जाएगी उसको बुराई ही करेगी और उसको खतम करतेगी इसलिए भगवान बुद्ध ने अपने पांच सीलों में ये सील पांच मां दिया ये इसलिए दिया क्योंकि उस समय बहुत सारे लोग इन वैसनों में पड़े हुए थे और भगवान बुद्ने प्रियास किया और मेहनत की और लोगों को पढ़ाया और समझाया और दिखाया कि देखो शराब कैसे नुक्सान करती है आओ एही पस्ति को आओ विपसना करो और देखो कि सरीर को कैसे प्रभावित करती है जब कोई विक्ती नसीला पधारत लेता है तो उसका सरीर उसके सामने ही मरना सुरू हो जाता है क्योंकि मरने की अवस्ता और सराब पीने के बाद की अवस्ता एक है जब आदी मरता है तब भी उसका सरीर कमजोर होता चला जाता है और जब शराब पीता है तब भी उसका सरीर कमजोर होता चला जाता है ये बात जिसको एहसास हो जाती है वो जीवन भर के लिए शराब छोड़ देता है शराब में जो लोग ये कहते हैं कि नसीले पदार्त या सराब या इसकी बहुत ज़्यादा तारिफ करते हैं या मेडिकल साइंस मों बताते हैं मेडिकल साइंस में एक सिंगल लाइन नहीं लिखी हुई कहीं जो इस बात को कह दे कि शराब सरी के लिए ठीक है एलकोहल और एमिकल वेक्शन में काम आ सकता है एलकोहल से बहुत सारी चीज़ें आ सकती है एलकोहल को आप जलाएंगे तो आप हाथ सेख सकते हैं एलकोहल का एक हीटर बना सकते हैं, लाइट जला सकते हैं, एलकोहल से कार चला सकते हैं, या होमेपैति की दवाईों में सम्में एलकोहल होता है, उसमें डालके संदक्षित कर सकते हैं, एलकोहल के बहुत इस्तमाल हो सकते हैं, मगर एलकोहल को सरीर के अंदर डालने का प्राकर से डवलब किया होता है इसलिए एलकोहल जहर होता है अगर कोई जो ऐसा एलकोहल है जो अन्प्योरिफाइड है अगर उसको आदमी सेवन कर ले तो तुनर्ट मर जाता है आपने हजारों ऐसी घटना देखी होंगी जबकि कच्छा एलकोहल पीके इंप्योर एलकोहल पीके वो अच्छी फाइलों को बंद कर देते हैं यानि कि जो काम आप अच्छे करने वाले हैं वो बंद कर देते हैं और जो फाइल आपकी गंदी फाइल हैं जो क्रोध की है, काम की है, लालसा की है, इर्षा की है, विपसना की है, गाली करोच की है, हत्या की है, क्रिमिनल की है उ सब फाइलों को खोल देते हैं इसलिए नसीले पधार्थ लेने के बाद में आदमी अच्छे काम नहीं करता उसके मन में सबकॉंसेस मैंड में जो दबे हुए मन के अंदर जो बुरे काम होते हैं वो सारे के सारे एक साथ निकल के आ जाते हैं और वो उक रूक धान करते हैं चुकि मन बहुत कमजूर होता है इसलिए मन उन फाइलों को रोक नहीं पाता यह जो नसीला पधार्थ है यह उनको रोकने के लिए मना करतेता है और मार हावी हो जाता है सराब के नसे में चरस गांज यफीम के नसे में या जो ड्रक्स लेते हैं उसके नसे में या जितने भी प्रिकार के मज हैं या प्रमाद हैं उस नसे में आदमी सारे निगेटिव काम ही करता है सब उल्टे काम ही करता है कभी भी कोई भी आदमी आपको नसे में अच्छा काम करता हुआ नहीं मिलेगा ये नशे की खास बात है भगवान बुद्ध ने इसको बहुत पारिकी से समझा कि ये कैसे मन पे हावी होता है और कैसे आदमी की अच्छाईयों को हरण कर लेता है हत्या कर देता है और बुराईयों को खुराग देता है बुराईयों को ये आगे बढाता है और बुराईयां मन पहाबी हो जाती है और आदमी जो अपने परिवार की रक्षा करने के लिए त्यार होता है वो उसका बख्चन कर देता है यानि कि जिस पतनी को बचाने के लिए जान लगाता है जिन बच्चों को खाने कमाने के लिए खाना लाने के लिए वो पुरी जिनकी लगाता है सराब के या नशिले पधात के प्रभाव में आके क्याईवार उनकी भी हत्या कर देता है उनको मारता भी है उनको पीटता भी है इसलिए सराब बहुत ही ज़्यादा बुरी चीज है भगवान बुद्ध ने कहा है कि अगर शेर आपके सामने आ जाए तो उससे मत डरना मगर अगर शराब सामने आ जाए नशिला पधार सामने आ जाए तो उससे आप भैपीत होना डरना उससे क्योंकि वो आपको अंदर तक चानवर बना देगी और आप अपने हाथों से अपने परिवार को खतम कर देंगे तो सुरा मेर मज्य पमादे ठाना वेरमनी बहुत ही बढ़िया और बहुत शांदार सील है ये पांचवा सील है आप इन सीलों को जीवन में अपनाईए और बुद्ध पूर्णमा मनाईए हन्यवाद